Breast feeding and calcium intake आखिर ये क्या कहानी है? Let's discuss. तो देखो, जब हम ब्रेस्ट फीडिंग कराते हैं तो हमारी बॉडी में बोन मिनरल डेंसिटी कम होता है, क्योंकि कैल्शियम जो हमारी बॉडी से वो शिफ्ट होता है, वो बच्चे को जाना शुरू हो जाता है, तो बोन मिनरल डेंसिटी कम हो जाती है, जिसकी वजह से हमें जनरलाइज बॉडी एक होना शुरू हो जाता है, पैरों में, कमर में दर्द होना शुरू हो जाता है। एंड जब मदर ब्रेस्ट फ़ीड करा रही है, पर्टिकुलरली जब एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग पे है, तो बच्चे का जितना भी कैल्शियम अपटेक हो रहा है वो मदर मिल्क से ही हो रहा है। तो बच्चे को भी कैल्शियम तभी जाएगा जब आपका कैल्शियम इंटेक अच्छा होगा। इसीलिए ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स को कैल्शियम सप्लीमेंट लेना ज़रूरी होता है, क्योंकि जो डेली रिक्वायरमेंट है जब आप ब्रेस्ट फीडिंग कर रहे हैं वो 1300 मिलीग्राम से लेके 1500 मिलीग्राम है। इतना कैल्शियम जनरली हमारे डाइट से आना थोड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि कई बार हम इतनी डाइट ले भी नहीं पाते एंड जितना ले रहे हैं उतना अब्जॉर्ब भी नहीं हो पाता। इसलिए मॉमीज, जब तक आप ब्रेस्ट फीडिंग कर रहे हैं तब तक आप अपना कैल्शियम इंटेक बना के रखें। अगर आप रोज़ नहीं भी खा सकते तो एटलीस्ट जब तक एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग कर रहे हैं तो हफ्ते में दो या तीन बार खाइए और उसके बाद एटलीस्ट हफ्ते में दो बार आप कैल्शियम खाते रहिए ताकि आपकी हड्डियाँ कमज़ोर ना हो।